हेलो बच्चों, आज हमारा क्वेश्चन है write each of the following decimal in an expanded form. हमें डेसिमल को किसमें लिखना है? Expanded form में, ठीक है। तो देखो ये हमारा डेसिमल है, इससे पहले तो सीधे सीधे ये क्या था, वंस होता, ये टेंस होता, जैसे हम बोलते हैं वंस टेंस, ठीक है। लेकिन डेसिमल के बाद वंस नहीं होता, ये क्या हो जाएगा, टेंस हो जाएगा, टेंस, ये क्या हो जाएगा, टेंथ हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा, हंड्रेड्स हो जाएगा, ये हमारा क्या हो जाएगा, हंड्रेड्स हो जाएगा। देखो टेंथ का मतलब होता है वन अपॉन टेन, हंड्रेड का मतलब क्या हो जाएगा, वन अपॉन हंड्रेड, ठीक है। मीन्स अगर हम इसको करेंगे तो भाई वन से ये टेन से ये तो यही आ जाएगा eighty eight, eight into ten eighty plus three, लेकिन इसका मतलब क्या हुआ, seven multiply one upon ten, क्योंकि ये टेंथ डेसिमल का टेंथ होता है और फिर हंड्रेड प्लस ये आ जाएगा हमारा कितना, four into one upon hundred, ठीक है। अगर हम इसको लिखें तो क्या आ जाएगा, eighty plus three plus seven one जा सेवन अपॉन टेन हो जाएगा, प्लस फोर वन जा फोर अपॉन हंड्रेड होगा। ये हमारा क्या हो गया, Expanded form हो गया। ओके, ऐसे देखो ये वंस है, ये टेंस है, ये टेंथ होता है, ये हंड्रेड्स होता है। इसका मतलब क्या है, two into ten plus five into one plus ये टेंथ होता है, मतलब इसका मतलब क्या है, zero into one upon ten plus ये हंड्रेड पे है तो हंड्रेड के बाद क्या हो जाएगा, ये one six into one upon hundred हो जाएगा, ठीक है। अगर हम इसको करेंगे तो ये ट्वेंटी हो जाएगा, twenty plus five plus zero का अगर करेंगे तो जीरो अपॉन वन, तो ये तो वही हो जाएगा, सीधा जीरो ही हो जाएगा, क्योंकि देखो zero into one upon ten है तो जीरो हो जाएगा, जीरो अपॉन टेन जीरो होगा, प्लस सिक्स वन जा सिक्स अपॉन हंड्रेड, ये हमारी क्या हो गई, Expanded form हो गई। ओके, ऐसे यहाँ देखो वन टेंथ, तो क्या भाई ten into one plus three into one, क्योंकि वन पे ये टेंस पे, ठीक है, प्लस ये टेंथ माना जाता है, क्या माना जाता है, टेंथ, मीन्स क्या होगा कि ये क्या हो जाएगा, two into one upon ten plus hundred से टेंथ हंड्रेड, ये वन से नहीं होता, टेंथ हंड्रेड और आगे से गिना जाता है, ठीक है। इस मीन्स क्या हो, four into one upon hundred plus ये थाउजेंड पे आ गया तो five into one upon thousand. Okay, अगर हम इसको लिखेंगे तो ten plus three plus two upon ten plus four upon hundred plus five upon one thousand. Okay, ऐसे हमारा नेक्स्ट देखो वन टेन मीन्स क्या आ जाएगा यहाँ, सेवेंटी प्लस थ्री आ जाएगा, प्लस ये जीरो जीरो है तो देखो जीरो अपॉन टेन करेंगे तो ये तो जीरो आएगा प्लस जीरो आएगा, लेकिन ये टेंथ हंड्रेड थाउजेंड तो नाइन अपॉन थाउजेंड आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ देखो फोर वन टेन से तो फोर्टी प्लस कितना आ जाएगा, नाइन आ जाएगा, यहाँ प्लस ये जीरो है तो जीरो ही आएगा, प्लस ये सिक्स अपॉन हंड्रेड आएगा क्योंकि हंड्रेड पे हंड्रेड का मतलब वन अपॉन हंड्रेड, ठीक है, प्लस ये थाउजेंड पे है तो वन एट अपॉन थाउजेंड आएगा।
One tens hundred by five hundred plus ये ज़ीरो है टेंथ में ये वन है, प्लस देखो ये ज़ीरो रहेगा, ये फोर अपॉन क्या हो जाएगा, हंड्रेड हो जाएगा। ओके, इस ढंग से उनको क्या Expanded form में हम कर सकते हैं।